चुनावी साल में प्रवेश कर चुका है पहाड़ी राज्य Himachal Pradesh और इस बीच Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर दिल्ली दौरे पर हैं और इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। सर, चुनावी साल में प्रवेश कर चुके हैं, आज कई मंत्रियों के साथ महत्वपूर्ण बैठक होनी है और चुनावी साल में विकास को किस तरह से तेजी देने की अब तैयारी चल रही है?
देखिए, Himachal Pradesh में हम चुनावी साल का ही विषय नहीं, विकास की दृष्टि से विकास की दृष्टि से हमने पहले दिन से काम शुरू किया है और सवा चार साल के कार्यकाल में सिर्फ काम ही किया है, काम के सिवाय कुछ नहीं किया। हमने चार दिन की भी छुट्टी नहीं ली है। और ऐसे में जब हम चुनावी वर्ष में हैं तो विकास के जो हमारे प्रोजेक्ट्स हैं उनको कंप्लीशन की ओर हम ले जा रहे हैं, उनको पूर्ण करने की के लिए हम प्रयास कर रहे हैं कि हम उनको पूरा करके लोगों को लाभ दे सकें उसका। और दूसरे, Himachal Pradesh में जिस प्रकार से सवा चार साल के इस कार्यकाल में हमको समर्थन मिला, जनता का सहयोग मिला है और जनहित में जो निर्णय लिए हैं और उन निर्णयों को लोगों के बीच में ले जाकर के अपनी बात कर रहे हैं।
आम आदमी पार्टी के अस्तित्व को तो आप पहले ही नकार चुके हैं, लेकिन मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस कहीं गायब नजर आ रहा है। Himachal Pradesh में जो विपक्ष की स्थिति अभी विशेषकर कांग्रेस की, आप किस तरह देख रहे हैं इसे?
देखिए, कांग्रेस की स्थिति खराब तो है और Himachal में नहीं पूरे देश भर में खराब है और उसमें सुधार की गुंजाइश अभी फिलहाल लगती भी नहीं है, क्योंकि जिस प्रकार के हालात बने हुए हैं। और जहां तक दूसरे दल की आप बात कर रहे हैं उसके बारे में अभी कुछ, क्योंकि अभी तक Himachal में उनका बहुत कुछ नहीं है। जो उनकी पार्टी का बना हुआ ढांचा था वो भी बिखर गया। पार्टी का प्रेसिडेंट उनका था, वो पार्टी छोड़ करके चला गया, भाजपा भाजपा में आ गया। पार्टी के उनके प्रदेश के पदाधिकारी वो छोड़ करके चले गए। और जब पार्टी का प्रदेश का अध्यक्ष कहा छोड़ के चला गया, कहा कि उसको उसके खिलाफ बोलता है महिलाओं को छेड़ने के आरोप थे। जब महिला मोर्चा की अध्यक्षता छोड़ करके चले गए तो हमने कहा कि भाई इसके खिलाफ किस किसको छेड़ने का आरोप। तो आखिरकार वो क्या किस प्रकार के आरोप लगा देते हैं। अगर किसी के खिलाफ भी कुछ भी बात कहना ये इस प्रकार से उचित नहीं है। और दूसरी बात, में जिस भाषा में केजरीवाल बात कर रहे हैं दिल्ली में, हो सकता है कि उनकी स्वीकार्यता उस दृष्टि से होती होगी। ये Himachal देवभूमि है, ये पहाड़ी राज्य है, यहाँ के लोग सरल जीवन व्यतीत करते हैं, सौम्य स्वभाव के हैं, शालीन स्वभाव के हैं। गाली किसी को पसंद नहीं है और जितना ऊंचे बोलेंगे उतना वो नुकसान करेंगे।
तो आपने सुना कि CM Jairam Thakur ने कहा कि जितना ऊंचा बोलेंगे उतना गलत होगा। इसी।